नमस्कार साथियों, आप सभी का हमारे एजुकेशनल प्लेटफॉर्म Competition Community पर एक बार फिर से स्वागत है। बात करेंगे हम लोग यहाँ पर फिर से टारगेट CG S I, यानी कि आज आपका ये रीजनिंग का लेक्चर नंबर 6 होने वाला है। और मैंने आपको बताया कि आपका हर एक सेशन, टॉपिक कोई भी हो, सब्जेक्ट कोई भी हो, हर एक सेशन आपके लिए महत्वपूर्ण हो जाता है, इंपॉर्टेंट हो जाता है और आपकी सफलता की सीढ़ी के रूप में आपको देखने को मिलेगा। तो क्या कुछ खास रहने वाला आज के सेशन में? आज के यदि मैं सेशन की चर्चा करूं तो यहाँ पर हम लोग नंबर सीरीज पर बेस्ड क्वेश्चन का डिस्कशन करेंगे। साथ ही साथ अगर मैं बात करूं तो अल्फाबेटिकल सीरीज पर बेस्ड क्वेश्चंस की चर्चा करेंगे, एज वेल एज हम लोग यहाँ पर अल्फा न्यूमेरिक सीरीज पर बेस्ड क्वेश्चंस की चर्चा करेंगे, जिनमें आप देखेंगे कि ये प्रश्न आपके अलग-अलग एग्जाम्स में पूछे गए प्रश्नों पर आधारित होंगे। तो यानी कि यहाँ पर हम, अ, क्वेश्चंस के साथ-साथ कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट्स की भी चर्चा करते हुए चलेंगे। इसके अलावा अगर मैं बात करूं तो मिसिंग टर्म, जो कि बेसिकली नंबर पर बेस्ड होता है और कई बार आपको अल्फाबेट पर बेस्ड क्वेश्चंस भी देखने को मिल जाता है, तो उसकी भी हम लोग यहाँ पर चर्चा करेंगे। साथ ही साथ अगर हम बात करें तो आपका एनालॉगी और ऑड वन आउट पर बेस्ड जो नंबर, अ, से रिलेटेड क्वेश्चंस होते हैं या अल्फाबेट और नंबर दोनों से संबंधित प्रश्न होते हैं, उसकी भी हम लोग यहाँ पर चर्चा करेंगे। तो जिस प्रकार से आपने देखा कि हम लोगों ने कोडिंग डिकोडिंग सीखने के बाद, यानी कि हम लोगों ने कुछ बेसिक लॉजिक्स और कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट्स को सीखने के बाद एनालॉगी और ऑड वन आउट या फिर आप क्लासिफिकेशन पर बेस्ड क्वेश्चन कह सकते हैं, उनको हम लोगों ने आसानी से बनाना सीखा। इसी प्रकार नंबर पर आधारित प्रश्नों की भी आज हम यहाँ पर चर्चा करेंगे, जो कि अलग-अलग टॉपिक से आपके रिलेटेड हो सकते हैं। क्लियर? तो अगर मैं एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करूं तो आप किसी भी एग्जाम में बैठेंगे तो रीजनिंग के सेक्शन में आपको इन पर्टिकुलर टॉपिक्स की अगर मैं बात करूं तो यहां से आपको प्रश्न देखने को मिल जाते हैं, यानी कि आपके सिलेक्शन में कहीं ना कहीं इन टॉपिक्स का क्या होता है, इंपॉर्टेंट रोल होता है, क्योंकि यहां से आपको प्रश्न देखने को मिलते ही मिलते हैं। क्लियर है? चलिए बात करते हैं यहाँ पर हम लोग पहले टॉपिक यानी कि सीरीज, जो कि आज हम लोग यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। तो सीरीज के बारे में थोड़ा सा यहाँ पर हम बेसिकली चर्चा करेंगे और इसके बाद सीधे प्रश्नों पर ही हम लोग यहाँ पे कॉन्सेप्ट्स की चर्चा करेंगे। तो जब हम बात करते हैं सीरीज की, तो सीरीज में हमें मुख्यतः क्या समझना होता है, सीरीज क्या होता है, बेसिकली आपका difference between two consecutive terms आप बोल सकते हैं। यानी कि अगर हम बात करें यहाँ पर टू कॉन्सेक्यूटिव टर्म्स के बीच के अगर हम डिफरेंस की चर्चा करें तो यही हमें पिक करना होता है कि इन डिफरेंसेस के बीच में जो आपका लॉजिक है वो किस प्रकार से लगता हुआ आपको देखने को मिल रहा है। और ये जो डिफरेंसेस होंगे ये भी क्या करेंगे, एक वैलिड सीक्वेंस, एक वैलिड पैटर्न, एक वैलिड लॉजिक को क्या करेंगे, फॉलो करते हुए आपको दिखाई देंगे। तो अगर हम बात करें यहाँ पर डिफरेंस, तो डिफरेंस बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा जब आप सीरीज के प्रश्नों को बना रहे होंगे। इसके अलावा अगर मैं बात करूं तो अगर आप सीरीज के प्रश्नों को चाहते हैं कि आसानी से बना पाएं तो एटलीस्ट मैंने आपको बार-बार बताया कि 30 तक के स्क्वायर्स बिल्कुल टंग पर होने चाहिए और एटलीस्ट आपके 20 तक के क्यूब्स आपको याद होने चाहिए। और यहाँ पर स्क्वायर और क्यूब पर बेस्ड आपके लॉजिक्स के साथ में क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे। क्लियर?
तो सीधे हम लोग प्रश्नों पर चर्चा करेंगे, यानी कि यहाँ पर हम बात करेंगे किसके, डिफरेंसेस की। डिफरेंसेस में भी क्या होता है, आपका एडिशन होता है, सब्ट्रैक्शन होता है। साथ ही साथ अगर मैं बात करूं तो कुछ और भी विशेष बातें यहाँ पर आपको ध्यान रखने की जरूरत है। जैसे अगर हम बात करें तो प्राइम नंबर, प्राइम नंबर पर बेस्ड भी आपको यहाँ पर कई बार सीरीज देखने को मिलेगी, जो कि आपके लिए काफी कॉम्प्लिकेटेड हो जाता है बना पाना। और कई बार ऐसे भी प्रश्न देखने को मिल जाते हैं जिनमें आप केवल और केवल लॉजिक लगा के बैठे रह सकते हैं, यानी कि आपको उन पर्टिकुलर क्वेश्चंस के लिए या तो उस प्रकार के लॉजिक्स के साथ फैमिलियर हो, आप पहले से उस प्रकार के लॉजिक्स पर बेस्ड क्वेश्चंस को सॉल्व कर चुके हो, अदरवाइज एग्जाम हॉल में आपको कसम खा करके नहीं बैठना। मैं बार बार आपको बताते चला रहा हूँ, यानी कि अपने टाइम को यूटिलाइज करना है। और जो लास्ट मोमेंट में आपका जो टाइम एक्स्ट्रा टाइम होगा, जो आपका बचा हुआ समय होगा, उस समय को आप इस प्रकार के प्रश्नों के ऊपर क्या करेंगे, खर्च करेंगे। फिलहाल आपको क्या करना है, जो प्रश्न आपके बनते जा रहे हैं उन प्रश्नों को पहले हल कर लेना है, पहले ही कसम खा के किसी एक पर्टिकुलर क्वेश्चन पर नहीं बैठ जाना है। चलिए बात करते हैं प्रश्न की। प्रश्न की यदि मैं बात करूं तो जो पिछला आपका एसआई का एग्जाम हुआ था, आप देख सकते हैं 2012 में भी इस पर्टिकुलर टॉपिक से आपको क्वेश्चन देखने को मिला। और अप्रोच की यदि मैं बात करूं तो जैसा कि मैंने कहा डिफरेंस बिटवीन टू टर्म्स की हम यहाँ पर चर्चा करेंगे, तो यहाँ पर आपको पांच का डिफरेंस देखने को मिल रहा है, यहाँ पर सात का डिफरेंस देखने को मिल रहा है। अगले को यदि हम x मान लें और इसके बाद यदि हम क्या मान लें, y मान लें, तो x प्लस वाई की वैल्यू आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको 20 देखने को मिली और इसके बाद आपको डिफरेंस यहाँ पर 13 का देखने को मिल रहा है, यानी कि यहाँ पर आप इसको 13 लिख सकते हैं। क्लियर। अब आप देख सकते हैं पांच से सात, तो यहाँ पे हम किस प्रकार से दो डिफरेंसेस को लें कि अगला जो तेरह है यहाँ पे देखने को मिल रहा है वो क्या दिखाई दे, एक वैलिड सीक्वेंस में दिखाई दे, एक वैलिड लॉजिक के साथ में दिखाई दे। तो 20 को आप इस प्रकार से ब्रेक करें कि यहाँ पर आपका जो सीक्वेंस है वो वैलिड बनता हुआ दिखाई दे। तो यहाँ पे आप क्लियरली यहाँ पे नौ और ग्यारह देख सकते हैं, यानी कि अगला टर्म जो हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, प्लस नाइन करके हमें मिल जाएगा। पांच सात नौ ग्यारह और तेरह आपको एक वैलिड सीक्वेंस में भी देखने को मिल जाएंगे, यानी कि आंसर की यदि मैं बात करूं तो आंसर हो जाएगा यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी, क्योंकि यहाँ पे 20 में हमें क्या ऐड कर देना था, 9 ऐड कर देना था, तो मिल जाएगा अगला टर्म 29। और इसकी वैलिडिटी को अगर आप चेक करना चाहते हैं तो यहाँ पे 29 प्लस आप 11 करेंगे तो उसके बाद वाला टर्म जो कि आपको 40 दिया गया है वो देखने को मिल जाएगा। यानी कि आंसर की यदि मैं बात करूं तो आंसर हो जाएगा यहाँ पर आपका 29। क्लियर। तो मैंने कहा डिफरेंस हमें निकाल लेना, और कई बार क्या होगा कि आपको डबल डिफरेंस निकालना पड़ेगा, यानी कि एक बार डिफरेंस निकालने से अगर नहीं समझ में आया तो डबल डिफरेंस की भी हम यहाँ पर चर्चा करेंगे। बात कर लेते हैं अगले प्रश्न की। तो यहाँ पे अगर मैं डिफरेंस की बात करूं तो कितने का डिफरेंस देखने को मिल रहा है, 36 का। यहाँ पर अगर मैं बात करूं तो 60 का, यहाँ पे अगर मैं बात करूं तो 90 का। अगला टर्म अपने को फाइंड करना है। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर डिफरेंस का भी यदि डिफरेंस निकाले तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कितने का डिफरेंस है, 24 का। यहाँ पर कितने का डिफरेंस है, 30 का, यानी कि 24 से हो गया 30, 30 के बाद अगर हम बात करें 36 की तो यहाँ पर जब हम 36 जोड़ेंगे तो ये वाला टर्म आपका बन जाएगा कितना, 126। यानी कि हमने क्या किया, 24 जोड़ा इसमें तो ये वाला टर्म मिला, इसमें हमने 30 जोड़ा तो ये वाला टर्म मिला, अब इसमें हम 36 जोड़ेंगे तो ये वाला टर्म मिलेगा। और इस नंबर में अगर हम 126 जोड़ेंगे तो हमें कितना मिल जाएगा, यानी कि अगर आप 210 में 100 जोड़ते हो तो 310 और 26 जोड़ोगे तो 336, जो कि आपको ऑप्शन नंबर ए में देखने को मिल रहा है। क्लियर? और ये भी आपके एग्जाम में पूछा गया प्रश्न है, हरियाणा पुलिस एसआई 2021, बिल्कुल लेटेस्ट एग्जाम का ये आपको क्वेश्चन देखने को मिल रहा है। क्लियर है? चलिए बात करते हैं अगले प्रश्न की। अगले यदि मैं प्रश्न की बात करूं तो तेलंगाना पुलिस 2018 की परीक्षा में पूछा गया प्रश्न है और ये आपका अल्फा न्यूमेरिक सीरीज पर बेस्ड क्वेश्चन है, यानी कि यहाँ पर आपको अल्फाबेट भी देखने को मिलेगा और नंबर भी देखने को मिलेगा। अप्रोच की यदि मैं बात करूं तो अप्रोच क्या होना चाहिए ऐसे प्रश्नों को हल करने के लिए, सबसे पहले हम बात करेंगे अल्फाबेट की। तो ये हो गया आपका 24, ये हो गया आपका 21, ये हो गया 18, ये हो गया 15। होल्ड करेंगे एक मिनट के लिए, ठीक है। चलिए, तो यहाँ पे अगर मैं बात करूं तो ये हो गया आपका कितना, 24, 21, 18, 15। तो अगला क्या हो जाएगा, 12 हो जाएगा। 12 की अगर हम बात करें तो एल आपको एक ही ऑप्शन में देखने को मिल रहा है, यानी कि ऑप्शन नंबर ए में, अन्य किसी विकल्प की तरफ आपको देखने की जरूरत नहीं है। अब अगर आप बात करें हम नंबर की, ये तो हो गया एग्जाम में अप्रोच क्या होना चाहिए, लेकिन हमें यहाँ पर अगर लॉजिक जानना है कि लॉजिक नंबर्स के लिए क्या है तो उसकी भी हम यहाँ पर चर्चा कर लेते हैं, क्योंकि कई बार आपको मल्टीपल ऑप्शन में अगर एल दे देगा तो आप चाहेंगे कि आप इस प्रकार के लॉजिक्स के साथ में फैमिलियर हो। तो मैंने आपको स्टार्टिंग में जो बातें बताई, यहाँ पर अगर हम बात करें तो देखने को मिल रहा है 3, यहाँ पे मिल रहा है 5, यहाँ पे मिल रहा है 7, यहाँ पे मिल रहा है 11 और यहाँ पे मिल रहा है 3 से 5, 5 से 7, 7 से 11। इन नंबर्स पे अगर आप गौर करेंगे तो 7 के बाद आपको 9 क्यों नहीं मिला, 11 क्यों मिल गया? तो मैंने कहा प्राइम नंबर, प्राइम नंबर की अगर हम बात करें तो 9 आपका प्राइम नंबर नहीं होता, यानी कि यहाँ पर हम प्राइम नंबर्स की चर्चा करें तो 11 के बाद अगर हम बात करें तो अगला प्राइम नंबर क्या मिल जाएगा, 13 मिल जाएगा। उसी प्रकार यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो 5 से 7, 7 से 11, 11 से 13, तो अगला प्राइम नंबर कौन सा होगा, तो अगला प्राइम नंबर देखने को मिलेगा आपको 17, यानी कि इस प्रकार से यहाँ पर प्राइम नंबर्स का लॉजिक आपको देखने को मिल रहा है। क्लियर? चलिए बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट यदि मैं यहाँ पर क्वेश्चन की बात करूं तो अगेन आप देख सकते हैं एमपी सूबेदार एंड एसआई 2017 के परीक्षा में पूछा गया प्रश्न है और अल्फा न्यूमेरिक सीरीज पर बेस्ड क्वेश्चन है। काफी आसान सा क्वेश्चन है, मुझे नहीं लगता कि मुझे इवन यहाँ पर अभी मार्कर चलाने की जरूरत है। आप लोगों ने इसका आंसर निकाल लिया होगा। कैसे निकाला होगा, तो प्लेस वैल्यू का दोनों का क्या कर देना है, हमें सम कर देना है। तो 5 4 9 हो गया, 6 3 9 हो गया, 12 और 16 हो गया 28, 20 और 7 हो जाएगा 27, यानी कि ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। तो जिस प्रकार से ये आपके लेक्चर्स प्लान किए गए थे, यानी कि आपको पहले सबसे बेसिक बताया गया जहां पर आपके अल्फाबेट पर बेस्ड क्वेश्चन देखने को मिलते हैं, अल्फाबेट से रिलेटेड जो आपके कॉन्सेप्ट हैं जो कि आपको आगे के टॉपिक्स पर बेस्ड क्वेश्चंस को बना पाने में हेल्प करेंगे, उन टॉपिक्स की चर्चा इसीलिए पहले से की गई थी। क्लियर? चलिए बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की।
नेक्स्ट यदि मैं क्वेश्चन की बात करूं तो राजस्थान पुलिस कांस्टेबल 2020 की परीक्षा में पूछा गया प्रश्न है। प्रश्न की यदि हम बात करें तो अप्रोच हमारा वही होगा, हम बात करेंगे किसकी, डिफरेंसेस की। डिफरेंस की जब हम बात करते हैं तो यहाँ पर आपको तीन का डिफरेंस देखने को मिलेगा, यहाँ पर आपको छह का डिफरेंस देखने को मिलेगा, यहाँ पर अगर मैं बात करूं तो आपको बारह का डिफरेंस देखने को मिलेगा, इसके बाद अगर हम बात करें तो आपको चौबीस का डिफरेंस देखने को मिलेगा। यानी कि तीन का डबल छह, छह का डबल बारह, बारह का डबल चौबीस, तो चौबीस का डबल अगर हम करेंगे तो मिल जाएगा हमें कितना, फोर्टी एट। और 48 का डबल अगर हम कर रहे होते तो हमें मिलता 96, लेकिन यहाँ पर कितना है, 47 है। इट मींस एक कम, यानी कि आंसर की अगर हम बात करें तो ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। 48 प्लस 47 करोगे तो आपको यहाँ पर मिलेगा 95। यूनिट डिजिट से भी आप कर सकते थे, आठ सात पंद्रह, यूनिट डिजिट मिलेगा पांच, किसी दूसरे ऑप्शन में यूनिट डिजिट पांच देखने को नहीं मिल रहा है। क्लियर। बात करेंगे अगले प्रश्न की। अगले दिन मैं प्रश्न की बात करूं तो वॉवेल्स आपको देखने को मिल रही है, लास्ट वाला वॉवेल है, यानी कि यू के बाद ओ, ओ के पहले आई, आई के पहले ई और ई के पहले देखने को मिलेगा ए। ए की अगर हम बात करें तो दो विकल्पों में देखने को मिल रहा है, इट मीन्स हमें नंबर्स की चर्चा करनी होगी। और नंबर जो आपको दिए गए हैं वो कैसे दिए गए हैं, उस पर्टिकुलर लेटर की प्लेस वैल्यू के रूप में दिए गए हैं। यानी कि ए की अगर हम बात करें तो ए की प्लेस वैल्यू होती है एक, यानी कि ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। और आप देख सकते हैं कि ये आपके एग्जाम में पूछे गए प्रश्न है। क्लियर। तो अल्फाबेट पर बेस्ड अगर आपको बेसिक कॉन्सेप्ट्स क्लियर है तो अल्फा न्यूमेरिकल सीरीज पर बेस्ड क्वेश्चंस को भी आप आसानी से बना पाएंगे। बात करेंगे अगले प्रश्न की। जब आपको नंबर ऑफ टर्म्स ज्यादा देखने को मिले, ध्यान दीजिए, कभी भी अभी तक आपने देखा जो प्रीवियस हम लोगों ने सीरीज के क्वेश्चन बनाए वहां पर इतने सारे टर्म्स देखने को नहीं मिले। इससे पहले कि आप किसी भी क्वेश्चन में देखिए इतने सारे टर्म्स आपको देखने को नहीं मिले, लेकिन जब हम बात करते हैं नंबर ऑफ टर्म्स आपको क्या देखने को मिले, ज्यादा देखने को मिले, तो वहां पर मल्टीपल सीरीज देखने को मिल सकती है और कई बार आपको तीन सीरीज भी देखने को मिल सकती है। ठीक है, यानी कि अगर हम बात करें एक से अधिक सीरीज यहां पर देखने को मिल सकती है, तो ऐसे में हम क्या करेंगे, अल्टरनेट टर्म्स को कंसीडर करते हुए चलेंगे। तो अगर हम बात करें यहाँ पर 12 से 18 की तो 6 का डिफरेंस, 18 से 26 की हम बात करें तो 8 का डिफरेंस, 26 से और 36 की बात करें तो 10 का डिफरेंस, और 36 से अगले की अगर हम बात करें तो आप क्लियरली क्लियरली देख सकते हैं 6 8 10, तो अगला हो जाएगा 12 का डिफरेंस। 36 और 12 की अगर हम बात करें तो यहाँ पर हमें देखने को मिलेगा कितना, 36 प्लस 12 की हम बात करें तो 48 देखने को मिलेगा, यानी कि ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। बाकी के बचे नंबर्स का भी आप यहाँ पर अल्टरनेट लॉजिक लगता हुआ देख सकते हैं। कैसे, 6 में 3 जोड़ोगे तो 9, 9 में 4 जोड़ोगे तो 13, 13 में 5 जोड़ोगे तो 18, यानी कि यहाँ पे 3 का डिफरेंस, यहाँ पर 4 का डिफरेंस और यहाँ पर 5 का डिफरेंस आपको बनता हुआ दिखाई दे रहा है। क्लियर। बात करेंगे अगले प्रश्न की। अगले प्रश्न की अगर हम बात करें तो यूपी जेल पुलिस 2021 की परीक्षा में पूछा गया प्रश्न है। पांच तीन पंद्रह, पंद्रह तीन पैंतालीस, पैंतालीस गुणे तीन करोगे तो पैंतालीस गुणे तीन करोगे तो एक सौ पैंतीस और एक सौ पैंतीस गुणे तीन करोगे तो चार सौ पांच आपको देखने को मिलेगा। यानी कि आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी। आसान सा क्वेश्चन था, देख करके ओरली बना सकते थे। अगले दिन मैं प्रश्न की बात करूं तो अगेन आपको प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन यहां पर देखने को मिल रहा है। एक से तीन हो जा रहा है, तीन से हो जा रहा है छब्बीस, छब्बीस से हो जा रहा है छह सौ उनचास। करें तो क्या करें, लगाते रहिए लॉजिक, बनाते रहिए प्रश्न को, और कई बार यहाँ पर आप क्या करेंगे, कसम खा के बैठेंगे और आप क्या हो जाएंगे फिर रेस से बाहर। तो ऐसे प्रश्नों में आपको कसम खा करके नहीं बैठना। और आप देख सकते हैं कि आपके प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है, यानी कि एग्जाम में पूछा गया प्रश्न है। प्रश्न में यदि हम लॉजिक की बात करें तो सीधे हम लॉजिक की ही बात कर लेते हैं, बहुत ज़्यादा यहाँ पर, अ, कॉम्प्लिकेशंस नहीं क्रिएट करते हैं, सीधे हम लॉजिक्स की चर्चा कर लेते हैं। क्योंकि अगर हम यहाँ पर डिफरेंसेस की बात करें तो एक, तीन, छब्बीस, छः सौ उनचास। डिफरेंस की बात करें तो दो का डिफरेंस यहाँ पर अगर हम बात करें तो तेईस का डिफरेंस, और यहाँ पर अगर हम बात करें तो छः सौ तेईस का डिफरेंस आपको देखने को मिल रहा है। यानी कि प्रश्न यहाँ पर हमें बनता हुआ दिखाई नहीं दे रहा है। बात करेंगे हम सीधे सीधे किसकी, लॉजिक की। लॉजिक की जब हम बात करें तो यहाँ पर आप इसको एक को ऐसे लिख सकते हैं, यहाँ पर आप इसको लिख सकते हैं तीन, यहाँ पर लिख सकते हैं आप इसको छब्बीस, यहाँ पर आप इसको लिख सकते हैं छः सौ उनचास। देखते हैं कि ये नंबर्स बन कैसे रहे हैं। जब हम बात करते हैं एक की तो एक आपका एज इट इज यहाँ पर रहेगा। जब हम बात करेंगे तीन की तो तीन को हम यहाँ पर कैसे ला सकते हैं, तो तीन की अगर हम बात करें तो ये होता है दो का स्क्वायर माइनस एक। दो का स्क्वायर माइनस एक की अगर हम बात करें तो दो का स्क्वायर होता है कितना, चार, और चार को मल्टीप्लाई कर दिया हमने किससे, एक के साथ। चार को मल्टीप्लाई कर दिया हमने एक के साथ और उसमें से घटा दिया एक तो मिल गया हमें तीन। दो के बाद अगले यदि हम नंबर की बात करें तो दो के बाद अगला नंबर जो हमें देखने को मिलेगा वो हमें देखने को मिलेगा तीन। तीन का स्क्वायर की अगर हम बात करें तो तीन का स्क्वायर कितना हो जाता है नौ, और नौ का गुणा हम किसमें करते हैं, तीन में करते हैं तो मिल जाता है हमें सत्ताईस, और माइनस एक करेंगे तो मिल जाएगा हमें छब्बीस। तीन के बाद अगला जो नंबर हमें देखने को मिलेगा वो मिलेगा हमें पांच, यानी कि पांच के स्क्वायर की हम बात करें तो पच्चीस, पच्चीस का गुणा अगर हम छब्बीस में करते हैं तो देखने को मिलता है हमें छह सौ पचास, और छह सौ पचास में से जब हमने क्या कर दिया, माइनस एक कर दिया तो नंबर मिल गया हमें छह सौ उनचास। अगले की यदि मैं बात करूं तो अगली बार यहाँ पे नंबर हमें देखने को मिलेगा सात का स्क्वायर, सात के स्क्वायर की यदि मैं बात करूं तो हो जाएगा कितना, फोर्टी नाइन, और फोर्टी नाइन का मल्टीप्लाई हमें करना होगा किसमें, सिक्स फोर्टी नाइन में, और उसमें से हमें कर देना होगा माइनस का वन। अब यहाँ पर अगर हम बात करें यूनिट डिजिट की तो नौ नवा हो जाएगा कितना, इक्यासी, और जब हम उसमें से माइनस वन करेंगे तो हमें यूनिट डिजिट देखने को मिलेगा जीरो, लेकिन आप देख सकते हैं कि यहाँ पर दो विकल्पों में आपको जीरो देखने को मिल रहा है। तो हमें क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, यानी कि जब हम मल्टीप्लाई करेंगे तो सबसे पहले हम 49 में जब 600 का मल्टीप्लाई करेंगे तो 600 इंटू जब हम 49 की बात करते हैं तो नौ छंग हो जाएगा चौवन, डबल जीरो लगेगा ही लगेगा, नौ छंग हो जाएगा आपका चौवन, और उसके बाद हम नौ चौक की बात करेंगे तो छत्तीस और पाँच इकतालीस, यानी कि 41। क्लियर। अब इसके बाद हम क्या करेंगे, यानी कि हमने 49 में 600 का मल्टीप्लाई कर दिया और 49 का स्क्वायर हमें पता है कितना होता है, चौबीस जीरो एक। इन सबको हम क्या कर देंगे, जोड़ देंगे।
नौ छंग चौवन का चार हासिल लगा पाँच, छः चौको चौबीस और पाँच उनतीस, गड़बड़ है ऊपर वाला। देखो इसमें मल्टीप्लाई करना था हमें किससे, 600 से, यानी कि हम 49 में पहले 600 से मल्टीप्लाई कर लेंगे और फिर 49 में मल्टीप्लाई करना था 49 से, दोनों को जोड़ लेंगे। तो जब हम 600 से मल्टीप्लाई करेंगे तो डबल जीरो पहले से लिख देते हैं, नौ छंग चौवन का चार कैरी जाएगा पाँच, छः चौको चौबीस और पाँच की बात करें तो हो जाएगा उनतीस। क्लियर। और उसके बाद जब हम फोर्टी नाइन के स्क्वायर की बात करेंगे तो ये बन जाएगा चौबीस जीरो एक। इन सब का सम करेंगे तो यहाँ पे आप देखेंगे कि ये हो जाएगा एक, ये हो जाएगा जीरो, चार चार हो जाएगा आठ, नौ दो हो जाएगा ग्यारह और यहाँ पर हो जाएगा तीन, यानी कि इसमें से जब आप एक माइनस कर दोगे तो ये बन जाएगा three one eight double zero. Clear, यानी कि आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। तो समझिए इस प्रकार के भी आपको बाउंसर्स देखने को मिल सकते हैं और इस प्रकार के बाउंसर्स को फेंके जाने का मतलब ही यही होता है कि आप क्या जाएं, अटेम्प्ट करें, ठीक है, उस बॉल को आप अटेम्प्ट करिए और कहीं ना कहीं आउट होकर के कहाँ जाइए, पवेलियन से बाहर, यानी कि रेस से बाहर। तो समझते चलना हमें इस प्रकार के बाउंसर से बच करके रहना है, ठीक है ना, नहीं तो आप फंस गए, आपने छक्का मारने के चक्कर में क्या किया, अटेम्प्ट किया, टाइम वेस्ट किया, रेस से बाहर हो गए, फ्रस्ट्रेशन डिप्रेशन में अलग आ गए एग्जाम हॉल में कि इतना टाइम तो चला गया, अब क्या होगा, तो जो बनने वाले प्रश्न है वो भी नहीं बनेंगे। क्लियर। चलिए बात करेंगे अगले प्रश्न की। अगले यदि मैं प्रश्न की बात करूं तो अगेन यूपी पुलिस एसआई 2021 की परीक्षा में पूछा गया प्रश्न है और मैंने कहा जब अल्फा न्यूमेरिक कोडिंग हमें, अल्फा न्यूमेरिकल कोडिंग हमें देखने को मिलती है तो हमें क्या करना होता है, अल्फाबेट पर पहले अप्रोच करना होता है। अल्फाबेट की अगर हम बात करें तो यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है डब्ल्यू, यानी कि प्लेस वैल्यू की हम बात करें तो तेईस, तेईस से हो जा रहा है कितना, सोलह। तो तेईस में से कितना हम घटाएं कि सोलह हो जाए, तो यहाँ पे हम घटा रहे हैं कितना, सात, हम घटा कितना रहे हैं, सात, यानी कि इन दोनों में सात का डिफरेंस। फिर यहाँ पर देखेंगे तो नौ सात सोलह और यहाँ पर भी देखेंगे तो सात हम क्या कर रहे हैं, माइनस कर रहे हैं। और बी को अगर हम अट्ठाईस कंसीडर करें तो अट्ठाईस माइनस सात करोगे तो इक्कीस, यानी कि देखने को मिलेगा आपको यू, और यू के साथ एक ही विकल्प देखने को मिल रहा है ऑप्शन नंबर बी, तो आप डायरेक्टली यहाँ पर आंसर निकाल सकते थे। क्लियर। बात करें अगर नंबर्स की तो देखो उनतीस पांच चौंतीस, चौंतीस पांच उनतालीस, उनतालीस पांच चौवालीस, चौवालीस पांच की बात करोगे तो फोर्टी नाइन देखने को मिलेगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए और फटाफट से यहाँ पर वीडियो को पॉज करके बनाइए और बताइए कमेंट करके कि कितने लोगों ने इस पर्टिकुलर क्वेश्चन का आंसर निकाल लिया। क्लियर। तो यहाँ पर अगर हम बात करें क्वेश्चन की तो आप देख सकते हैं अगला जो इसका टर्म बन रहा है उसमें आपका क्या मिसिंग है, लास्ट के दो टर्म और स्टार्टिंग के दो टर्म क्या है, मिसिंग है। इसके बाद वाले अगर हम यहाँ पर बात करें टर्म की तो आप देख सकते हैं इसके पहले वाले टर्म यानी कि ई की अगर हम बात करें और इसके बाद वाले टर्म यानी कि एन की हम बात करें तो फिर से जोड़ दिया गया। इसके बाद वाले यदि हम टर्म की बात करें तो यहाँ पर आप देखेंगे फिर से शुरू के दो टर्म और लास्ट के दो टर्म गायब कर दिए गए, यानी कि बीच की अगर हम बात करें तो केवल और केवल आपका इतना सा देखने को मिल रहा है एलिमेंट, चार एलिमेंट यानी कि I R E M. अब इसकी अगर हम बात करेंगे तो हम क्या करेंगे, इसके पहले वाले टर्म यानी कि टी को जोड़ देंगे और इसके बाद वाले टर्म यानी कि ई को जोड़ देंगे, यानी कि आंसर की अगर हम बात करें तो T I R E M E, T I R E M E यानी कि ऑप्शन नंबर डी क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि आपको यहाँ पर यही सेम टर्म देखने को मिलेगा एज अ आंसर। क्लियर। चलिए बात करेंगे अगले प्रश्न की।
अगले दिन मैं प्रश्न की बात करूं, यूपी पुलिस एसआई 2021, फिर से आप यहाँ पे देख सकते हैं प्रश्न। अप्रोच की अगर हम बात करें, एक का डिफरेंस, छह का डिफरेंस, फिर यहाँ पे देखेंगे तो डिफरेंसेस आपके ज्यादा हो रहे हैं, यानी कि अगर हम बात करें यहाँ पर आपका बन रहा है कितना, तेईस का डिफरेंस, और यहाँ पर आपका डिफरेंस की अगर हम बात करें तो बन रहा है 103 का डिफरेंस। क्लियर। अब अगर आप यहाँ पे डिफरेंस के साथ जाओगे तो कहीं ना कहीं क्वेश्चन बनाने में आपको क्या होगी, कठिनाई होगी। मल्टीपल के आसपास का नंबर जब आपको देखने को मिले तो मैंने कहा कि आपको यह पहचान होनी चाहिए कि कौन से नंबर किस नंबर का मल्टीपल या उसके आसपास का नंबर बनता हुआ दिखाई दे रहा है। तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो फोर क्या है, थ्री का मल्टीपल के पास का नंबर, यानी कि इंटू वन की अगर हम बात करें और प्लस वन कर दें तो मिल गया हमें अगला टर्म। फोर के बाद टेन की बात करें तो यहाँ पर अगर हम इंटू क्या कर दें, इसको इंटू वन, क्लियर। थ्री में हमने क्या कर दिया, इंटू वन कर दिया और प्लस वन कर दिया तो मिल गया हमें अगला टर्म यानी कि चार। चार में हमने क्या कर दिया, इंटू टू कर दिया, प्लस टू कर दिया तो मिल गया अगला टर्म। टेन के बाद हमने क्या कर दिया, इंटू थ्री कर दिया, प्लस थ्री कर दिया तो मिल गया अगला टर्म। थर्टी थ्री के बाद हमने क्या किया, इंटू फोर कर दिया और प्लस हमने क्या कर दिया, फोर कर दिया तो मिल गया अगला टर्म। यानी कि अब क्या करेंगे, इंटू फाइव प्लस फाइव, और जब आप छह को पांच से क्या करोगे, मल्टीप्लाई करोगे तो यूनिट डिजिट मिलेगा जीरो और प्लस फाइव करोगे तो यूनिट डिजिट मिलेगा पांच। पूरा बैठ के मल्टीप्लाई मत करने लग जाना, यूनिट डिजिट से आंसर निकालना और आगे बढ़ना, ठीक है। आंसर के लिए हमें पूरा का पूरा प्रश्न हल करने की आवश्यकता नहीं है, ठीक है। अब देखो तेरह पच्चे पैंसठ यानी कि छह सौ पचास और छह पंचे तीस यानी कि छह सौ अस्सी, मल्टीप्लाई भी करो तो इस तरीके से ओरली आपको आना चाहिए, ठीक है। और पांच जोड़ोगे तो छह सौ पचासी आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। बात करेंगे अगले पूछे गए प्रश्न की, क्लियर। अगले दिन मैं प्रश्न की बात करूं तो पिचहत्तर पांच अस्सी, लेकिन पांच सौ अस्सी बन रहा है, यानी कि डिफरेंस की बात करें तो 95 का डिफरेंस देखने को मिल रहा है। फिर अगर हम बात करें यहाँ पर तो 10 में से एक जाएगा तो 9 बचेगा, उसके बाद 7 में से 7 जाएगा तो 0 बचेगा और यहाँ पर आपका एक बचेगा 109। यहाँ पर अगर हम बात करें तो 11 में से 8 जाएगा तो कितना बचेगा, 3 बचेगा। फिर 6 में से 4 जाएगा तो 2 बचेगा और यहाँ पर अगर हम बात करें तो 4 में से 3 जाएगा तो 1 बचेगा। यहाँ पर अगर मैं बात करूं तो 8 में से 1 जाएगा तो 7 बचेगा, 4 में से 1 जाएगा तो 3 बचेगा और 3 में से 2 जाएगा तो 1 बचेगा। यानी कि ये निकल करके आ रहा है आपका डिफरेंस। अब इन डिफरेंसेस का भी अगर हम डिफरेंस निकालें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि 14 का डिफरेंस है। यहाँ पर अगर मैं बात करूं तो आप देख सकते हैं 9 4 13 यानी कि 14 का डिफरेंस है। यहाँ पर अगर आप मैं बात करूं तो आप देख सकते हैं 14 का डिफरेंस, यानी कि अगला भी जो होगा वो क्या हो जाएगा, 14 का डिफरेंस हो जाएगा। और एक सौ सैंतीस प्लस 14 की बात करें तो हो जाएगा 151, और 151 को इसमें से हमें क्या कर देना है, घटा देना है, तो एक में से एक जाएगा 0, यानी कि यूनिट डिजिट मिल जाएगा आपको यहाँ पर 0। क्लियर, जो कि एक ही विकल्प में देखने को मिला। और इक्यावन और 60 की अगर हम बात करें तो बन जाएगा यहाँ पर कितना, एक सौ इक्यावन प्लस साठ दो सौ ग्यारह।
तो नंबर्स को देख करके बिल्कुल हैरान परेशान नहीं होना, एक बार अप्रोच लगा करके देख लेना, आसानी से प्रश्न आपका बन जाएगा। बात करेंगे अगले प्रश्न की, छह से हो जा रहा है बारह, छह त्रिक अट्ठारह, यानी कि अगर हम बात करें देखो इंटू थ्री, यहाँ से अगर देखोगे इंटू थ्री इंटू थ्री, अगला भी इंटू थ्री ले लोगे तो पांच से पंद्रह यानी कि डेढ़ सौ और तीन चौको बारह यानी कि वन सिक्सटी टू क्या हो जाएगा आपका राइट आंसर हो जाएगा। अल्टरनेट टर्म्स को देख करके डायरेक्टली आप बना सकते थे। बेसिक तरीके की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पर देखेंगे तो छह का डिफरेंस, यहाँ पर छह का डिफरेंस, यहाँ पर अट्ठारह का डिफरेंस, यहाँ पर अट्ठारह का डिफरेंस, यहाँ पर अगर हम बात करें तो चौवन का डिफरेंस, ठीक है। तो अगला भी कितने का डिफरेंस हो जाएगा, चौवन का डिफरेंस हो जाएगा। जिस प्रकार से दो बार छह का डिफरेंस, दो बार अट्ठारह का डिफरेंस और दो बार चौवन का डिफरेंस, तो कितना हो जाएगा वन सिक्सटी टू। डबल डिफरेंस लेकर के भी आगे आप उसको कंटिन्यू कर सकते थे। क्लियर। बात करेंगे यहाँ पर हम लोग मिसिंग टर्म पर बेस्ड पूछे गए क्वेश्चंस की। मिसिंग टर्म की जब हम बात करते हैं तो यह कुछ ऐसे टॉपिक्स होते हैं, ध्यान दीजिए मैं कुछ ऐसे टॉपिक्स की यहाँ पर बात कर रहा हूँ, यानी कि इन टॉपिक्स में अगर आपको क्वेश्चन बन रहा है विद इन सेकंड आपके अच्छे खासे, देखिए ऐसा नहीं कि आपको प्रश्नों को अटेम्प्ट ही नहीं करना, बिल्कुल बनाना है और इतना हमें प्रश्न बना करके जाना है कि एग्जाम में हमें देखते ही समझ में आ जाए। लेकिन कई बार ऐसे प्रश्न देखने को मिल जाते हैं, जैसे कि आज ही के सेशन में मैंने एक प्रश्न आप लोगों के साथ डिस्कस किया, यदि उस प्रकार के क्वेश्चन में आप फंसे तो आप पूरा का पूरा टाइम दे देंगे, फिर भी हो सकता है आपके एग्जाम में उस पर्टिकुलर क्वेश्चन का लॉजिक ना आए। तो ऐसे क्वेश्चंस में अगर आप चाहते हैं कि आपकी कमांड बेहतर हो तो अच्छे खासे नंबर ऑफ क्वेश्चंस का अभ्यास करके जाइए। और जब मैं बात करता हूं किसकी, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस की, या मैं बात करता हूं प्रैक्टिस टेस्ट की, तो जब आप प्रैक्टिस के लिए टेस्ट देते हैं तो वहां पर एक अपना स्ट्रेटेजी, एक अप्रोच आप डिसाइड करिए और उसी स्ट्रेटेजी और अप्रोच के साथ आप एग्जाम में भी क्या करिए, क्वेश्चंस को हल करिए। और आप उस स्ट्रेटेजी और अप्रोच की अगर हम बात करें तो वहां पर अपना इंप्रूवमेंट का एक एनालिसिस भी करेंगे। साथ ही साथ जरूरी नहीं कि आपने केवल टेस्ट दे दिया तो आपका सिलेक्शन नहीं, टेस्ट से ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है उसका एनालिसिस करना, यानी कि आपने गलतियां कहां पर करी, किस सेक्शन में आपको इंप्रूवमेंट की जरूरत है, इन सब बातों पर भी आपको विशेष ध्यान देने की आवश्यकता है। क्लियर। फिलहाल बात करेंगे हम यहाँ पर क्वेश्चन की। क्वेश्चन की यदि मैं बात करूं तो यहाँ पर आपको इंटू टू देखने को मिल रहा है और ये इसका आपको देखने को मिल रहा है स्क्वायर, या आप कह सकते हैं फाइव इंटू टेन की अगर हम बात करें, एक तो ये हो सकता है फाइव इंटू टू और यहाँ पर फाइव का स्क्वायर, यहाँ पर भी देखने को मिल रहा है टेन इंटू टू और यहाँ पर बन रहा है टेन का स्क्वायर, लेकिन यहाँ पर पंद्रह इंटू टू यहाँ पर आपको देखने को नहीं मिल रहा है। बात करेंगे हम अगले बन सकने वाले लॉजिक की। तो अगर हम फाइव इंटू टेन की बात करें, फाइव इंटू टेन तो हो जाएगा कितना फिफ्टी और डिवाइडेड बाई टू करेंगे तो हो जाएगा कितना ट्वेंटी फाइव। यहाँ पर अगर हम बात करें टेन इंटू ट्वेंटी की तो हो जाएगा ten into twenty equals to two hundred और डिवाइडेड बाई टू करेंगे तो इक्वल्स टू बन जाएगा हंड्रेड, जो कि आपको यहाँ पर बनता हुआ दिखाई दे रहा है। यहाँ पे जब हम बात करेंगे पंद्रह गुणे छब्बीस की, पंद्रह गुणे छब्बीस, तो 260 और 130 की अगर हम बात करें तो तीन सौ नब्बे, तीन सौ नब्बे की जब हम बात करते हैं उसका आधा करेंगे तो बन जाए कितना, एक सौ पंचानवे, ठीक है। यहाँ पर अगर हम बात करें तो पंद्रह गुणे क्या करना है हमें तीस करना है, यानी कि चार सौ पचास, चार सौ पचास का आधा करेंगे तो बन जाए कितना, दो सौ पच्चीस, यानी कि ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। क्लियर। बात कर लेते हैं अगले क्वेश्चन की। अगले यदि मैं क्वेश्चन की बात करूं, <clears throat> तीन का डबल छह माइनस एक सात, ऐसे बनता हुआ दिखाई नहीं दे रहा है, ठीक है। देखिए तेलंगाना पुलिस एसआई 2018 में पूछा गया प्रश्न है, ठीक है। अप्रोच की अगर हम बात करें तो यहाँ पर फर्स्ट हाफ सेकंड हाफ इस प्रकार का एडिशन सब्ट्रैक्शन नेक्स्ट टर्म के लिए आप इस प्रकार से जा सकते हैं। तो कई बार इसका मल्टीप्लाई करके अगला टर्म मिलता है या जोड़ करके अगला टर्म मिलता है, घटा करके अगला टर्म मिलता है, और सामने सामने भी आपको प्रश्न बनते हुए दिखाई देते हैं इस प्रकार की आकृतियों पर बेस्ड जब हम क्वेश्चंस की बात करते हैं। यहाँ पे फिलहाल अगर हम लॉजिक की बात करें, चलिए, तो अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर चार तिहाई हो जा रहा है बारह, और बारह का डबल करोगे तो चौबीस, जो कि आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है। इसी प्रकार यहाँ पे अगर हम बात करें तो सात छंग बयालीस, बयालीस गुणे आठ हम करेंगे तो सात चौक अट्ठाईस और आठ दूनी सोलह, यानी कि अगर हम बात करें बयालीस बयालीस गुणे आप क्या करेंगे आठ चौक बत्तीस यानी कि तीन सौ बीस और आठ दूनी सोलह यानी कि तीन सौ छत्तीस, जब आप मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको थ्री थर्टी सिक्स बनता हुआ दिखाई देगा। इसी प्रकार यहाँ पर अगर हम बात करें तो सात छंग बयालीस, बयालीस पंजे अगर हम बात करें तो चार पंचे बीस यानी कि दो सौ और दो पंचे दस यानी कि दो सौ दस। इसी प्रकार आठ त्रिक चौबीस और चौबीस दूनी की हम बात करें तो अड़तालीस। यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो आपको दो टर्म मिसिंग के टर्म के रूप में देखने को मिल रहे हैं, यानी कि एक्स और वाई दोनों की जगहों पर आपको बताना है कि क्या संख्याएं आएंगी। तो यहाँ पर अगर हम बात करें तो सात पचे पैंतीस और पैंतीस का मल्टीप्लाई किस नंबर में करें कि हमें कितना मिल जाए, 140 मिल जाए। तो हमें पता है पैंतीस गुणे अगर हम यहाँ पे चार करेंगे तो मिल जाएगा हमें कितना, 140, यानी कि एक विकल्प आपको बी देखने को मिल सकता है और एक विकल्प आपको डी देखने को मिल सकता है। यहाँ पे अगर हम बात करें तो ये हो रहा है साठ, साठ का गुणा किसमें करें कि 120 मिल जाए, तो यहाँ पर हम 60 का गुणा यदि दो में करेंगे तो हमें 120 देखने को मिलेगा, यानी कि यहाँ पर चार रख सकते हैं, यहाँ पर दो रख सकते हैं। तो ऑप्शन नंबर डी क्या हो जाएगा आपका राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। क्लियर। बात कर लेते हैं अगले प्रश्न की। अगले यदि मैं यहाँ पर प्रश्न की बात करूं तो देखते हैं पंद्रह गुणे यदि मैं आठ की बात करूं तो पंद्रह चौको साठ और गुणे दो कर देंगे तो मिल जाएगा एक सौ बीस। एक सौ बीस का अगर हम मल्टीप्लाई सात में करें तो बारह सते चौरासी यानी कि आठ सौ चालीस, यानी कि इन सभी का क्या हो रहा है आपस में मल्टीप्लाई हमें देखने को मिल रहा है। इसी प्रकार अगर हम बात करें यहाँ पर नौ छंग चौवन और चौवन गुणे ग्यारह करेंगे तो हमें पता है जब किसी नंबर का हम क्या करते हैं ग्यारह में मल्टीप्लाई करते हैं तो शुरुआत करते हैं सिंगल डिजिट से और डबल डिजिट तक जाते हैं, यानी कि ये हो जाएगा आपका फाइव नाइन फोर जो कि आपको देखने को मिल रहा है यहाँ पर। इसी प्रकार यहाँ पर अगर हम बात करें तो 420 को अगर हम यहाँ पे डिवाइड करेंगे तो बन जाएगा ये कितना? 60 और 12 से डिवाइड करेंगे तो बन जाएगा 5 यानी कि आंसर की हम बात करें तो ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा। यानी कि बारह सते चौरासी और चौरासी इंटू पाँच करोगे तो आठ पंचे चालीस यानी कि चार सौ और चार पंचे बीस यानी कि बीस, चार सौ बीस आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। इट मीन्स ये जो संख्या है ये क्या है आपका? फाइव। क्लियर? बात करेंगे अगले प्रश्न की। अगले यदि मैं प्रश्न की बात करूं तो तीन गुणे चार, पांच गुणे चार और आठ गुणे यहाँ पर सात कर दोगे तो मिल जाएगा आपको छप्पन। क्लियर? काफी इजी सा क्वेश्चन था तो मुझे नहीं लगता कि यहाँ पर बहुत ज्यादा डिस्कशन की जरूरत है। राजस्थान पुलिस कांस्टेबल 2020 की परीक्षा में पूछा गया प्रश्न आपको देखने को मिल रहा है। अगले यदि मैं प्रश्न की बात करूं तो आप देख सकते हैं नौ का स्क्वायर और नौ का क्यूब। मैंने कहा आपको स्क्वायर एंड क्यूब्स पर बेहतर कमांड होनी चाहिए। आठ का स्क्वायर, आठ का क्यूब, सात का स्क्वायर, सात के क्यूब की बात करें तो तीन सौ तिरालीस, यानी कि आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। आसान सा प्रश्न था। यहां पर अगर हम बात करें, ठीक है, इसका हाफ कर दें, चौदह का आधा कर दें अगर हम, तो यहाँ पे बनेगा सात और सात गुणे बारह कर दें तो मिल जाएगा ये वाला हमें नंबर। इसी प्रकार अट्ठारह का आधा कर दें तो बन जाएगा नौ, नौ गुणे नौ कर देंगे तो मिल जाएगा ये वाला टर्म। इसी प्रकार अगर हम बात करें यहाँ पे किसका आधा, यानी कि अगर यहाँ पे हम लिखे होते सोलह तो सोलह का आधा करेंगे तो बनेगा कितना आठ, और आठ गुणे हम ग्यारह कर देंगे तो मिल जाएगा हमें ये वाला नंबर, यानी कि आंसर की हम बात करें तो हो जाएगा यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी यानी कि सोलह। देख करके आपको समझ में आ रहा है बारह सत्ते चौरासी मल्टीपल है, नौ नौ इक्यासी मल्टीपल है, ग्यारह आठ अट्ठासी मल्टीपल है। और यहाँ पर जो आपको नंबर्स देखने को मिल रहे हैं चौदह यानी कि सात का डबल देखने को मिल रहा है, यहाँ पर मिल रहा है अट्ठारह यानी कि नौ का डबल। इट मीन्स यहाँ पर भी क्या हो जाएगा आठ का डबल यानी कि सोलह। बात करेंगे अगले प्रश्न की। अगले यदि मैं प्रश्न की बात करूं तो यहाँ पर आपको अल्फाबेट और नंबर दोनों के फॉर्म में एलिमेंट्स देखने को मिल रहे हैं। तो अगर मैं बात करूं यहाँ पर सबसे पहले मिसिंग टर्म की, तो मिसिंग टर्म बेसिकली अगर हम बात करें तो एक संख्या होगी और विकल्पों में भी आपको एक संख्या देखने को मिल रही है। वाई की यदि मैं बात करूं तो वाई वी का अपोजिट होता है यहाँ पर ई, और यहाँ पर देखने को मिल रहा है आपको पांच जो कि क्या है ई की प्लेस वैल्यू है। एस का अपोजिट होता है एच, तो यहाँ पर आपको आठ देखने को मिल रहा है जो कि बेसिकली क्या है एच की प्लेस वैल्यू है। क्लियर, यहाँ पर ई लिख देते हैं। इसी प्रकार अगर हम पी की बात करें तो पी का अपोजिट होता है के, जो कि यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है प्लेस वैल्यू के रूप में। इसी प्रकार अगर हम यहाँ पर वाई की बात करेंगे तो वाई का अपोजिट होता है बी, और अगर हम प्लेस वैल्यू की बात करें तो प्लेस वैल्यू होती है दो, जो कि यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। क्लियर, तो आंसर की अगर हम बात करें तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अब आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जो हम लोगों ने पहला सेशन अटेम्प्ट किया था उस पहले सेशन से हम कितना कुछ सीख करके आने वाले सेशंस में अलग अलग टॉपिक पर बेस्ड कितने सारे प्रश्नों को हल कर आसानी से कर पा रहे हैं। क्लियर, बात करेंगे अगले प्रश्न की।
अगले जो आपके प्रश्न होंगे वो एनालॉगी और अगर हम बात करें तो ऑड वन आउट या क्लासिफिकेशन पर बेस्ड होंगे। तो यहाँ पर अगर हम बात करें सी और डी के लिए लिखा गया है तीन और चार, तो हमें पता है सी की प्लेस वैल्यू होती है तीन और डी की प्लेस वैल्यू होती है चार, एज इट इज यहाँ पर लिख देना है। तो ए की अगर हम बात करें तो होता है एक और बी की अगर हम बात करें तो होता है दो, यानी कि ऑप्शन नंबर डी क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। और यह भी आपके एग्जाम में पूछा गया प्रश्न है। क्लियर? तो आसान सा क्वेश्चन है, मुझे नहीं लगता कि यहाँ पर आपको कोई भी कठिनाई हुई होगी इस पर्टिकुलर क्वेश्चन को बनाने में। बात करेंगे अगले प्रश्न की। चार का स्क्वायर चार का क्यूब, यानी कि हमें क्या है, यहाँ पर जो संख्या दी गई हो उसका स्क्वायर बीच वाली संख्या हो और उसका क्यूब जो है वो पहली वाली संख्या हो। तो अगर हम बात करें यहाँ पर तो पांच का स्क्वायर देखने को नहीं मिल रहा है, तीन का स्क्वायर तीन का क्यूब, यानी कि ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। और ये भी आपके राजस्थान पुलिस कांस्टेबल 2020 की परीक्षा में पूछा गया प्रश्न देखने को मिल रहा है। बात करेंगे अगले प्रश्न की। अगले यदि मैं प्रश्न की बात करूं तो सात गुणे पांच करोगे तो कितना मिल जाएगा, पैंतीस। ध्यान दो, सात गुणे पांच करोगे तो मिल जाएगा पैंतीस, पैंतीस बटे क्या कर दोगे, पांच कर दोगे तो मिल जाएगा सात। उसी प्रकार यहाँ पर अगर हम बात करें किसका मल्टीप्लाई हम इसमें पांच से करें कि हमें ये संख्या मिल जाए, या इस संख्या को अगर हम बात करें पांच से डिवाइड कर दें तो हमें क्या मिल जाएगी, वह संख्या मिल जाएगी जिसका पांच से गुणा करने पर हमें यह संख्या प्राप्त हुई। पांच से विभाजित करोगे तो यहाँ पर बनेगा चार और यहाँ पर बनेगा आपका नौ, यानी कि फोर्टी नाइन क्या हो जाएगी, वो संख्या हो जाएगी जिसका गुणा यदि हम पांच में कर दें तो हमें संख्या बनती हुई दिखाई देगी कितना, दो सौ पैंतालीस। क्लियर? उसी स्टेप को आपको रिवर्स ऑर्डर में यहाँ पर फॉलो करके आसानी से आंसर निकाल लेना था। बात करेंगे अगले पूछे गए प्रश्न की। जब इस प्रकार की बड़ी संख्याएं आपको दी गई हो तो बहुत ज्यादा दिमाग लगाने की आवश्यकता नहीं है। बेसिकली अगर हम बात करें तो आपको अप टू ट्वेंटी तक के क्यूब पर बेस्ड क्वेश्चन देखने को मिलेंगे अगर डायरेक्टली संख्याओं से रिलेटेड होंगे तो, ठीक है। अदरवाइज क्या होगा कि एक एक टर्म में आपको कुछ घटता या बढ़ता हुआ या उनके सीक्वेंस में चेंज करके आपको क्वेश्चन देखने को मिल सकते हैं। तो यहाँ पे अगर हम बात करें तो आपको संख्याएं जो देखेंगे आप यहाँ पर जितने आपके नंबर ऑफ डिजिट्स हैं उतने ही नंबर ऑफ डिजिट्स यहाँ भी देखने को मिल रहे हैं। और एज वेल एज ना केवल उतने नंबर ऑफ डिजिट्स बल्कि अगर हम बात करें उन डिजिट्स की तो डिजिट्स भी आपके क्या है, सेम है, बस उनके सीक्वेंस में आपको चेंजेस देखने को मिल रहा है। सीक्वेंस की अगर हम बात करें तो लास्ट वाला हो जा रहा है पहले। आसान सा पूछा गया प्रश्न, रिसेंट परीक्षा की हम बात करें तो यूपी जेल पुलिस 2021 की परीक्षा में पूछा गया प्रश्न है। केवल और केवल हमने क्या कर दिया, सीक्वेंस को उलट दिया, दैट्स इट. यहाँ पे भी हमें क्या करना है, सीक्वेंस को उलट देना है। तो सबसे पहले मिलेगा हमें नौ दो, उसके बाद मिलेगा हमें चार, यानी कि ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। क्लियर? बात करेंगे अगले प्रश्न की। उनतीस से अट्ठारह, यूपी पुलिस एसआई 2021 की परीक्षा में पूछा गया प्रश्न है। उनतीस से हो जा रहा है अट्ठारह, अट्ठारह की अगर हम बात करें तो अट्ठारह में ग्यारह जोड़ने से हमें मिल जा रहा है कितना, उनतीस, यानी कि प्लस इलेवन। तो इसमें से अगर हम ग्यारह घटाएं तो देखें क्या वो विकल्प हमें ऑप्शन में देखने को मिल रहा है, तो यानी कि यहाँ से अगर हम माइनस ग्यारह करें तो यहाँ पे देखने को मिलेगा हमें अट्ठाईस, यानी कि अट्ठाईस में आप प्लस ग्यारह करोगे तो देखने को मिलेगा उनतालीस, और ऑप्शन नंबर ए में आपको अट्ठाईस देखने को मिल रहा है, यानी कि आंसर की हम बात करें तो क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए। आसान सा प्रश्न है, आसानी से आप बना सकते थे।
अगले यदि मैं प्रश्न की बात करूं तो यहाँ पर भी मैंने कहा कि नंबर्स को देख करके आपको समझ में आ जाना चाहिए कि नंबर्स आपके किस नंबर के पास के स्क्वायर या क्यूब के पास के नंबर आपको देखने को मिल रहे हैं। तो अगर बात करें यहाँ पे पांच का जो क्यूब होता है वो कितना होता है 125 माइनस एक, तो सात के क्यूब की बात करें तो तीन सौ तिरालीस माइनस एक की बात करें तो तीन सौ बयालीस क्या हो जाएगा आपका राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। अगर आपको ठीक ठाक प्रश्नों का अभ्यास है तो इस प्रकार के प्रश्नों को आप देख करके चुटकियों में आइडेंटिफाई करके without using copy and pen answer निकाल पाएंगे। क्लियर। बात करेंगे अगले प्रश्न की। दो से बन जा रहा है बत्तीस, यानी कि हम बोल सकते हैं कि या तो इंटू क्या कर दें सिक्सटीन कर दें, या तो हम बोल सकते हैं कि दो से बड़ी वाली संख्या हम क्या कर दें दो के पहले लिख दें। तो इसी प्रकार अगर हम बात करें यहाँ पर इंटू सिक्सटीन की अगर हम बात करें तो थ्री इंटू सिक्सटीन यहाँ पर बनता हुआ दिखाई नहीं दे रहा है, फोर इंटू सिक्सटीन यहाँ पर हमें बनता हुआ दिखाई नहीं दे रहा है, और फाइव इंटू सिक्सटीन भी हमें यहाँ पर बनता हुआ दिखाई नहीं दे रहा है, यानी कि लॉजिक यहाँ पर कुछ और हमें लगता हुआ दिखाई दे रहा है। अन्य जो लॉजिक्स यहाँ पर देखने को हमें मिल सकते हैं उसकी हम बात करेंगे। तो अगर हम टू की पावर की बात करें, यानी कि अगर हम बात करें two into two into two into दो दूनी चार दूनी आठ दूनी सोलह दूनी बत्तीस, यानी कि अगर हम बात करें टू की पावर फाइव की तो टू की पावर फाइव हमें यहाँ पर बत्तीस के रूप में देखने को मिलेगा। ठीक है, उसी प्रकार अगर हम बात करें वन की पावर फाइव तो वन ही देखने को मिलेगा। थ्री की पावर अगर हम फाइव की बात करते हैं तो देखिए तीन गुणे तीन हो गया, नौ गुणे तीन करेंगे सत्ताईस गुणे तीन करेंगे इक्यासी, यानी कि तीन की पावर चार में ही यहाँ पे इक्यासी देखने को मिल जाएगा, यानी ये विकल्प भी आपको देखने को नहीं मिलेगा। फिर जब हम चार की बात करते हैं तो चार गुणे चार करेंगे तो सोलह, सोलह गुणे चार करेंगे तो चौसठ, चौसठ गुणे चार करेंगे तो छह चौको चौबीस, चार चौको सोलह, यानी कि छप्पन, और उसको जब हम मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें देखने को मिलेगा दस सौ चौबीस, यानी कि दो सौ छप्पन को जब आप मल्टीप्लाई करोगे तो ढाई सौ गुणे चार करोगे तो एक हजार बन जाएगा, और छह गुणे चार करोगे तो चौबीस बन जाएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। यहाँ पर आपको फोर की पावर फाइव की वैल्यू दी गई है, जिस प्रकार ये टू की पावर फाइव है उसी प्रकार आपको फोर की पावर फाइव की वैल्यू यहाँ पर देखने को मिल रही है। क्लियर। तो अच्छा क्वेश्चन था, इस प्रकार के लॉजिक पर बेस्ड आपको क्वेश्चन देखने को मिल सकता है। बात करेंगे अगले पूछे गए प्रश्न की। एक आठ सत्ताईस, एक का क्यूब, दो का क्यूब, तीन का क्यूब, कॉन्जिक्यूटिव संख्याओं का क्यूब देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पर आपको चार का क्यूब, यहाँ पर पांच का क्यूब और छह का क्यूब देखने को मिल रहा है। तो मैंने आपको बताया कि स्क्वायर और क्यूब पर बेस्ड आपको इस प्रकार के बहुत सारे प्रश्न देखने को मिलेंगे, बहुत सारे प्रश्न आपको देखने को मिलेंगे, यानी कि आपको इन संख्याओं को बिल्कुल इग्नोर नहीं करना है। अगर आप चाहते हैं अपना समय बचा पाना, अगर आप चाहते हैं कि सिलेक्शन ले लें, तो थोड़ा सा इन बेसिक कॉन्सेप्ट्स पर भी आपको मेहनत करने की आवश्यकता है। इसको बिल्कुल इग्नोर नहीं करना है, क्योंकि अगर आप चाहते हैं कि आप अपना समय बचा करके बाकी के सब्जेक्ट्स में, बाकी के टॉपिक्स में, या कुछ ऐसे अन्य प्रश्नों में जो कि आपके लास्ट में बच जाएंगे, जिनको देख करके कहीं ना कहीं आपके दिमाग में लॉजिक हिट कर गया, या ऐसे प्रश्न जिनको आप बना सकते थे लेकिन उन प्रश्नों तक पहुंच ही नहीं पा रहे हैं, तो रेस में आपको बहुत आगे लेकर के जाने वाले हैं। क्लियर। बात करेंगे अगले प्रश्न की।
जो कि आपके बेस्ड होंगे ऑड वन आउट पर। ऑड वन आउट की अगर हम बात करें तो जब हम यहाँ पर संख्याओं की बात करते हैं, जब हम संख्याओं की बात करते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सबसे पहले हम क्या चेक करेंगे, स्क्वायर चेक करेंगे, प्राइम नंबर चेक करेंगे, ऑड इवन चेक करेंगे, ठीक है। तो अगर मैं बात करूं तो सारी संख्याएं क्या है, ऑड नंबर्स हैं। ऑड नंबर्स के अलावा अगर हम बात करें यहाँ पर प्राइम नंबर्स की तो सारी संख्याएं यहाँ पर आपको प्राइम नंबर्स के रूप में देखने को नहीं मिल रही, यानी कि कोई भी संख्या यहाँ पर प्राइम नंबर के तौर पर आपको देखने को नहीं मिल रही है। फिर हम स्क्वायर और क्यूब की बात करते हैं तो केवल और केवल यहाँ पर एक ही संख्या आपको स्क्वायर के रूप में देखने को मिल रही है, जो कि क्या है, परफेक्ट स्क्वायर है, जो कि क्या ऑप्शन नंबर डी में आपको 81 के रूप में देखने को मिल रही है, यानी कि आंसर यहाँ पर हम क्या मार्क कर सकते हैं, ऑप्शन नंबर डी। क्लियर। बात करेंगे अगले प्रश्न की। अगले यदि मैं प्रश्न की बात करूं तो मैंने कहा इस प्रकार के जब आपको संख्याएं देखने को मिलेंगी तो अगर क्यूब पर बेस्ड कॉन्सेप्ट हुआ तो आपको अप टू कहां तक पूछा जा सकता है, 20 के क्यूब तक पूछा जा सकता है। यानी कि आपको क्यूब्स क्या होने चाहिए, बिल्कुल टंग पर रटे हुए होने चाहिए। 12 का कोई पूछ रहा है तो 17 28 13 का पूछ रहा है 21 97 14 का पूछ रहा है 27 44 15 का 33 75 16 का 40 96, इस प्रकार से पूरा एकदम आपको रटा हुआ होना चाहिए अप टू 20 तक, ठीक है। बात करेंगे यहाँ पर पूछे गए प्रश्न की। तो यहाँ पर अगर हम प्रश्न की बात करें तो ऑड इवन का कॉन्सेप्ट भी नहीं लगा सकते, दो नंबर आपके ऑड है, दो नंबर आपके इवन है। हम सम ऑफ डिजिट्स की अगर बात करें तो यहाँ पर आठ छह चौदह और नौ पाँच चौदह, यानी कि इनका अगर हम सम करते हैं तो मिल रहा है अट्ठाईस, नौ छह पंद्रह, पंद्रह पाँच, पंद्रह पाँच बीस और आठ अट्ठाईस, नौ सात सोलह, सोलह चार बीस और आठ अट्ठाईस, नौ सात सोलह, सोलह तीन उन्नीस और आठ सत्ताईस, यानी कि ऑप्शन नंबर डी क्या हो जाएगा यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा। बाकी सभी ऑप्शंस में आपके जो संख्या दी गई है उसके डिजिट्स का जब हम सम कर रहे हैं तो हमें देखने को मिल रहा है अट्ठाईस, जबकि ऑप्शन नंबर डी में मिल रहा है हमें सत्ताईस, यानी कि आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। बात करेंगे अगले प्रश्न की। अगले जब हम प्रश्न की बात करेंगे तो यहाँ पर बेसिकली हम डिफरेंस की भी चर्चा कर लेते हैं। सबसे पहले सैंतीस और पचास की अगर हम बात करें तो सैंतीस और पचास के बीच में आपको कितने का डिफरेंस देखने को मिल रहा है, तेरह का। सत्रह और उनतीस की अगर हम बात करें तो सत्रह और उनतीस के बीच में आपको डिफरेंस देखने को मिल रहा है बारह का। पचास और बासठ के बीच में बारह का डिफरेंस, छियालीस और अट्ठावन के बीच में बारह का डिफरेंस, यानी कि आंसर क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। तो जब आप प्रश्नों का अभ्यास करते हैं तो आपको अप्रोच पता चल जाता है कि एटलीस्ट हमें अप्रोच कैसे करना है क्वेश्चन को आसानी से बना पाने के लिए। और जब जब आप उस अप्रोच को फॉलो करते हैं तो प्रश्न आपको आसानी से बनता हुआ दिखाई देता है। यानी कि प्रश्नों को बनाने से एक तो आप अप्रोच सीखेंगे, कॉन्फिडेंस आपका बूस्ट होगा, टाइम कैसे मैनेज करना है, कैसे हमें ऑप्शंस को यहाँ पर यूटिलाइज करना है, ऐसा नहीं कि हमें पूरा पूरा आंसर निकाल लेना है, कैसे यूनिट डिजिट का हमें यहाँ पर यूज करना है, कैसे हमें विकल्पों में एक दो एलिमेंट देख करके आंसर निकाल लेना है, पूरा पूरा हमें हल करने की जरूरत नहीं है। तो हर एक चीज को आपको यहाँ पर सीखते हुए चलना है, हर एक बात का यहाँ पर आपको अभ्यास करते हुए चलना है और फाइनली क्या कर लेना है, सिलेक्शन लेकर के अपने एम, अपनी मंजिल को पा लेना है, अपना जो उद्देश्य है, जिस पूर्ति के लिए आप आए हैं उसको यहाँ पर पूरा कर लेना, अपने सपने को यहाँ पर पूरा करना है। चलिए बात करेंगे अगले प्रश्न की। अगले यदि मैं प्रश्न की बात करूं तो अगेन हमें यहाँ पर ऑड वन आउट चुनना है, देखते हैं कैसे यहाँ पर क्या लॉजिक लगा हुआ हमें देखने को मिल रहा है। तो अगर हम बात करें 26 और 6 की हम बात करें तो यहाँ पर बन रहा है 32, 32 बटे चार की बात करेंगे तो बन जाएगा 8, यानी कि यहाँ पे हम बात करें अगर तो दो का डिफरेंस, यहाँ पर आपको दो का डिफरेंस देखने को नहीं मिल, मिल रहा है, यानी कि डिफरेंस ये बनता हुआ दिखाई नहीं दे रहा। अब हम क्या करेंगे, देखेंगे चार गुणे चार करेंगे तो बन रहा है सोलह, बारह पंचे करेंगे तो साठ बन रहा है प्लस टू, ग्यारह गुणे छह करेंगे तो छाछठ बन रहा है प्लस टू, छह गुणे चार करेंगे तो चौबीस प्लस टू, यानी कि ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। कैसे, यानी कि लास्ट के जो आपके दो डिजिट्स हैं उनका जब हम मल्टीप्लाई कर रहे हैं और उसमें दो जोड़ रहे हैं तो हमें पहला वाला यहाँ पर संख्या प्राप्त हो रही है। यहाँ पर लेकिन आप देखेंगे तो लास्ट वाले दोनों जो नंबर्स या डिजिट्स आप देख सकते हैं दिए गए हैं, उनका जब हम मल्टीप्लाई करते हैं तो डायरेक्टली हमें क्या मिल जा रही है, पहली वाली संख्या मिल जा रही है, यानी कि बिना दो को जोड़े ही हमें यहाँ पर पहली वाली संख्या मिल जा रही है, यानी कि यही क्या हो जाएगा आपका आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। चलिए आज के सेशन का लास्ट क्वेश्चन, डी और पी की बात करें तो चार प्लस सोलह हो जाएगा बीस, तीन प्लस पंद्रह की बात करें तो हो जाएगा अट्ठारह, दो प्लस सत्रह की बात करें तो हो जाएगा चौंतीस, यानी कि यहाँ पर हो रहा है मल्टीप्लाई, यहाँ पर हो रहा है एडिशन, यहाँ पर हो रहा है एडिशन, यानी कि यही आपका आंसर हो जाएगा। जिस प्रकार यहाँ पे देख सकते हैं एक प्लस तेरह की बात करें तो बन रहा है चौदह, यानी कि आंसर की अगर हम बात करें, इसको हम एक मान लें, इसको दो मान लें, इसको तीन मान लें, इसको चार मान लें, तो आंसर क्या हो जाएगा आपका तीन, यानी कि ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा आपका राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। क्लियर? तो ये था आज का सेशन, मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट सेशन में कुछ अन्य आपके बचे हुए टॉपिक्स और क्वेश्चंस के साथ, जिनमें आपके प्रीवियस ईयर पर बेस्ड अलग-अलग एग्जामों के प्रश्न भी शामिल होंगे। तो आप लोग भी इसी तरीके से हमारे साथ डेडिकेशन के साथ में लगे रहिए, प्रश्नों को बनाते रहिए। और in case of any doubt मैंने आपको बताया कि यहाँ पर आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का भी लिंक दिया गया है, एज वेल एज आप हमारे Competition Community App पर भी अपने डाउट्स हमसे डिस्कस कर सकते हैं। तो आज के लिए फिलहाल इतना ही, मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्लास में। Thank you.